अपने आप को शांत एवं सकारात्मक रखने से आप बच्चों से अच्छा रिश्ता कायम कर सकते हैं। यहाँ साफ निर्देश और काफ़ी प्रशंसा आपको बच्चों से मिलकर रहने में सहायता करती है। पहले अपने बच्चे को गंध मत करो कहने के बजाय कुछ व्यवहारिक काम करने के लिए कहें, जैसे रसोई घर साफ कर दो या कपड़े ठीक कर दो। दूसरा, अपने बच्चों को ध्यान आकर्षण करने के लिए उन्हें उनके नाम से बुलाएँ, उन्हें शांति और प्रोत्साहित आवाज़ में बात करें। इससे बच्चे पे ज़्यादा असर पड़ेगा, ना कि चीखने चिल्लाने से। जब आपका बच्चा आपके निर्देशों का पालन करे और अच्छा व्यवहार करे, तो आप उन्हें अवश्य बताएँ ताकि उन्हें तसल्ली हो कि आप उनकी परवाह करते हैं।